Hello guys and welcome back to my channel. तो एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करने से पहले please guys subscribe to my channel, like the video and share with your friends. And now let's start the explanation.
Like a Hellcat.
तो ड्रामा की शुरुआत होती है हमारे इस ड्रामा के मेल लीड से, जिनका नाम है शाओ बाई you, जो कि एक बड़ी सी कंपनी के सीईओ हैं। जिसके बाद हमारा यहाँ पे इंट्रोडक्शन होता है हमारी इस ड्रामा की फीमेल लीड से, जिसका नाम है तोंग तोंग, जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है और उसके फैमिली में उसका भाई, वो उसके मॉम एंड उसके डैड हैं। और हमारी फीमेल लीड प्रोफेशनली एक जर्नलिस्ट है। तोंग तोंग जब इंटरव्यू लेने जा रही होती है तभी वो सामने खड़ी एक कार को ठोंक देती है, जिसकी वजह से उसकी स्कूटी थोड़ी ख़राब हो जाती है। अपनी स्कूटी की ऐसी हालत देखकर तोंग तोंग उन सभी पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है, बट जबकि गलती उसी की होती है। एंड then हमें पता चलता है कि ये कार किसी और की नहीं बल्कि शाओ बाई you की है। शाओ बाई you अपने ड्राइवर को जाकर मैटर सुलझाने के लिए बोलता है, बट हमारी तोंग तोंग उन्हीं को सुनाने लगती है और उससे परेशान होकर शाओ बाई you के ड्राइवर वापस कार के अंदर चले जाते हैं। ये सब देखकर तोंग तोंग कार के पास जाती है और बाई शाओ को काफ़ी कुछ सुनाने लगती है, लेकिन बाई शाओ विंडो से कुछ पैसे नीचे फेंकते हुए वहां से चला जाता है। और ये सब देखकर हमारी फीमेल लीड वॉज लाइक गजब बेइज्जती है। Then next scene में हम तोंग तोंग को पार्किंग में देखते हैं, जहां वो अपनी स्कूटी की चाबियां उठा ही रही होती है कि तभी तभी वहां पे एक डॉग आकर तोंग तोंग को किस करके वहां से चला जाता है। जिसके बाद हमारी फीमेल लीड यहाँ पे हम सभी को बताती है कि किसी भी मैमल को किस करने के बाद मैं तीन मिनट के अंदर अपोजिट सेक्स में चेंज हो जाती हूँ, यानी कि गर्ल से बॉय बन जाती हूँ। और ये बीमारी हमारे घर की खानदानी बीमारी है, जो कि मुझे, मेरे भाई को एंड मेरे डैड को भी है और इसके बारे में सिर्फ और सिर्फ मेरी मॉम को पता है। वहीं दूसरी तरफ हम शाओ बाई you को लिफ्ट में देखते हैं, तभी वहां पे एक लड़का भी आ जाता है और ये लड़का कोई और नहीं बल्कि हमारी फीमेल लीड तोंग तोंग है, जो कि उस कुत्ते के किस करने के बाद बॉय में चेंज हो गई है। जब वो दोनों लिफ्ट के अंदर होते हैं तभी लिफ्ट काम करना बंद कर देती है, जिसके कारण शाओ बाई you को काफ़ी ज़्यादा अजीब फील होने लगता है और उसकी मेडिसिन्स भी नीचे गिर जाती हैं। जिसके बाद वो तोंग तोंग का हाथ पकड़ते हुए कहता है कि प्लीज़ तुम मेरी हेल्प करो।
जिसके बाद तोंग तोंग जाकर उसे उसकी मेडिसिन खिलाती है। तभी तोंग तोंग को याद आता है कि आज तो मेरा इंटरव्यू है और उसके लिए मुझे फिर से लड़की बनना होगा, इसलिए तोंग तोंग शॉ बाई you को सॉरी बोलते हुए उसे किस करती है और ये सब कुछ सिक्योरिटी टीम वाले कैमरे की हेल्प से देख लेते हैं और कहते हैं कि क्या हमारे बॉस एक बॉय को किस कर रहे हैं। Then again हम तोंग तोंग को देखते हैं जो कि फिर से लड़की बन गई होती है और वो यहाँ पे किसी और का नहीं बल्कि शाओ बाई you का इंटरव्यू लेने आई होती है। बट तबीयत खराब होने की वजह से शाओ बाई you आज का इंटरव्यू कैंसिल कर देता है, जिसके बाद तोंग तोंग शाओ बाई you की सेक्रेटरी से बात करने जाती है क्योंकि उसके लिए ये इंटरव्यू काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, वरना उसकी बॉस तो उसे जॉब से बाहर ही कर देंगी। शाओ बाई you जब उसे अपने सेक्रेटरी के पास देखता है तो वो तोंग तोंग को ऊपर भेजने के लिए बोलता है, जिसके बाद वो दोनों आपस में थोड़ी बहुत बातें करते हैं। शाओ बाई you जब तोंग तोंग को कॉफी दे रहा होता है तभी वो उसके हाथ में एक ब्रेसलेट को देखता है और उसे देखते ही शाओ बाई you को याद आता है कि ऐसा ब्रेसलेट तो उस आदमी ने भी पहना था जो कि लिफ्ट के अंदर आया था। जिसके बाद वो तोंग तोंग से इसके बारे में पूछने लगता है, बट तोंग तोंग उससे कुछ भी नहीं बताती है और अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है, बट शाओ बाई you उसका हाथ नहीं छोड़ता है। तभी इन दोनों के बीच में कुछ ऐसा हो जाता है और उन दोनों को ऐसे ऑफिस के बाकी सभी लोग भी देख लेते हैं। लेकिन जैसे ही तोंग तोंग को याद आता है कि तीन मिनट के अंदर वो फिर से बॉय बन जाएगी तो वो अपना सारा सामान लेकर वहां से भाग जाती है। Then next scene में हम तोंग तोंग को उसके डैड के पास देखते हैं, जिनका एक छोटा सा क्लिनिक होता है क्योंकि वो कुत्तों के डॉक्टर हैं। वो दोनों बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी वहां पे तोंग तोंग के डैड की असिस्टेंट आकर उन्हें बताती हैं कि शाओ बाई you यहाँ पे अपने डॉग को लेकर आए हैं और उसे यहाँ पे देखते ही तोंग तोंग कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाती है और डैड को शाओ बाई you को अंदर बुलाने से मना करती है, बट उसके डैड फिर भी शाओ बाई you को अंदर बुला लेते हैं। तोंग तोंग के डैड जब शाओ बाई you से बातें कर रहे होते हैं तो वहीं दूसरी तरफ शाओ बाई you का डॉग आकर फिर से तोंग तोंग के ऊपर भौंकने लगता है। तोंग तोंग उस डॉग को काफ़ी ज़्यादा भगाने की कोशिश करती है, बट वो डॉग वहाँ से नहीं जाता है, जिसके बाद शाओ बाई you आकर अपने डॉग को वहाँ से ले जाता है। Then next scene में हम तोंग तोंग को उसके ऑफिस में देखते हैं, जहां उसकी बॉस उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा कर रही होती हैं क्योंकि उसने अभी तक शाओ बाई you का इंटरव्यू नहीं लिया था। तोंग तोंग की बॉस उससे कहती हैं कि अगले महीने तुम शाओ बाई you and उसके बड़े भाई जुनजियांग दोनों का साथ में इंटरव्यू लेने वाली हो, क्योंकि बड़ा भाई छोटे भाई से ज़्यादा फेमस है। वहीं दूसरी तरफ शाओ बाई you तोंग तोंग के नाम के ऊपर सर्कल बनाता है। Then next morning Tong Tong की मॉम घर के सभी मेंबर्स को जोर से चिल्लाकर बुलाती हैं और तोंग तोंग को मैगजीन दिखाते हुए कहती हैं कि क्या तुम हमें बता सकती हो कि आखिर ये सब क्या है। एक्चुअली उस मैगजीन में तोंग तोंग एंड शाओ बाई you की सभी किसिंग फोटोज प्रिंट हो गई थी। पहली फोटो तब की थी जब तोंग तोंग ने उसे लिफ्ट में फिर से लड़की बनने के लिए किस किया था और दूसरी फोटो शाओ बाई you के ऑफिस की थी। ये सब सुनकर तोंग तोंग कहती है कि देखो मॉम, जैसा आप सोच रहे हो ना वैसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मेरा एंड शाओ बाई you का कोई भी चक्कर नहीं चल रहा है। हाँ, बस उससे मैंने दो बार लिप टू लिप किस किया है, बट I swear mom कि इसके अलावा मैंने और कुछ भी नहीं किया है। जिसे सुनकर तोंग तोंग के dad was like lip to lip, वो भी दो बार। और यहाँ पे तोंग तोंग का भाई भी मौके पे चौका मारते हुए उसे काफी कुछ सुना देता है। वहीं दूसरी तरफ पूरे चाइना में ये बात फैल जाती है कि शाओ बाई you bisexual है, यानी कि गे, क्योंकि वो बॉयज एंड गर्ल्स दोनों को किस करता है एंड दोनों के साथ टाइम स्पेंड करता है। वहीं दूसरी तरफ शाओ बाई you भी उसी मैगजीन को पढ़ रहा होता है, जिसके बाद कई रिपोर्टर्स तोंग तोंग के ऑफिस में कॉल करके वहां के एम्प्लॉयज से Shao Bai you and Tong Tong के रिलेशन के बारे में पूछते हैं और ये सब देखकर तोंग तोंग काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है। तभी वहां पे तोंग तोंग की बॉस आकर उससे कहती हैं कि कल से तुम ऑफिस नहीं आओगी और तुम हमारी ऑफिस में अपने कदम तब तक नहीं रखोगी जब तक तुम शाओ बाई you and जुन जियांग दोनों भाइयों का इंटरव्यू नहीं ले लेती हो। Then next scene में हम तोंग तोंग को उसके फ्रेंड के साथ देखते हैं, जहां वो दोनों शाओ बाई you को परेशान करने का डिसाइड करती हैं। बट उन दोनों का पोपट तो तब हो जाता है जब शाओ बाई you को एक बार में ही पता चल जाता है कि ये लड़की कोई और नहीं बल्कि तोंग तोंग है। शाओ बाई you तोंग तोंग से कहता है कि मिस तोंग, आप मुझे परेशान करना बंद करिए, वरना नेक्स्ट टाइम आपकी बात मुझसे नहीं बल्कि मेरे लॉयर से होगी। So please be safe, stay healthy and happy. और शाओ बाई you की ऐसी बातें सुनकर वो दोनों कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाती हैं। तोंग तोंग जब घर आकर लैपटॉप ओपन करती है तो उसे पता चलता है कि चारों तरफ यही न्यूज़ चल रही है कि शाओ बाई you एक गे है। अगले दिन जब तोंग तोंग काम पे जा रही होती है तभी वहां पे कुछ लोग आकर उसे किडनैप कर लेते हैं और थोड़ी ही देर में हमें पता चल जाता है कि तोंग तोंग को किसी और ने नहीं बल्कि शाओ बाई you ने किडनैप करवाया है।
जिसके बाद वो दोनों आदमी तोंग तोंग का मास्क निकाल कर गाड़ी से बाहर चले जाते हैं और हमारी तोंग तोंग शॉ बाई you को अपने सामने देखकर कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाती है। जिसके बाद शॉ बाई you धीरे धीरे एंड प्यार से तोंग तोंग के करीब जाता है एंड then उससे उसका फ़ोन छीनते हुए कहता है कि यहाँ पे तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं आने वाला है, सो प्लीज़ किसी को कॉल करने की ना कोशिश भी मत करना। जिसके बाद शाओ बाई you एक बैग से गन निकाल कर कुछ ऐसा करता है, मतलब कि हमारे तोंग तोंग को वहीं पे मार डालता है। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि ये सब तो हमारी तोंग तोंग सोच रही होती है। जिसके बाद वो शाओ बाई you का हाथ पकड़ते हुए कहती है कि देखो प्लीज़ तुम मुझे मारो मत, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ और ये मेरा तुमसे प्रॉमिस है। तो जिस पर शाओ बाई you कहता है कि ठीक है, फिर तुम मुझे एक गर्लफ्रेंड ला कर दो। जिसे सुनकर तोंग तोंग वॉज लाइक what, पगला गए हो का, तुम्हें लौंडिया चाहिए, I mean girlfriend. जिसे सुनकर शाओ बाई you कहता है कि हम दोनों की फ़ोटो ऑलरेडी पूरे चाइना में वायरल हो चुकी है और लोग मुझे एक लड़का नहीं बल्कि कुछ और ही समझ रहे हैं, इसलिए मैं तुम्हें कुछ दिनों के लिए अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहता हूँ ताकि मैं सभी लोगों को बता सकूं कि मैं भी एक लड़का हूं, गे नहीं, और बाकी लड़कों की तरह मैं भी लड़कियों को देखकर अट्रैक्ट होता हूं, ना कि लड़कों को। जिसके बाद वो तोंग तोंग को साइन करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म देता है। Then next scene में हम उन दोनों को साथ में देखते हैं जहां शॉ बाई you तोंग तोंग को शॉपिंग के लिए ले जाता है और सभी के सामने वो दोनों एक अच्छे कपल की तरह बिहेव करते हैं। तोंग तोंग कहती है कि मैं भी अपनी लाइफ में एक डायमंड रिंग खरीदना चाहती हूँ और मैं ये भी चाहती हूँ कि मुझे डायमंड रिंग कोई और नहीं बल्कि मेरा असली वाला बॉयफ्रेंड दे। और इतना सुनते ही शॉ बाई you एक डायमंड रिंग खरीद कर उसे वहीं पे सभी के सामने पहना देता है। Then next scene में हम उन दोनों को साथ में देखते हैं जहां वो दोनों शाओ बाई you के घर जा रहे होते हैं। तोंग तोंग जब अकेले शाओ बाई you के रूम में होती है तो वो गलती से एक पॉट को नीचे गिरा देती है, जिसके बाद वो उस पॉट के अंदर की मछलियों को एक कप में डाल देती है। वहीं दूसरी तरफ हम शाओ बाई you को उसके बड़े भाई जुनजियांग के पास देखते हैं और उन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि दोनों भाइयों की आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती है। वहीं छिपकर तोंग तोंग भी उन दोनों की बातें सुन रही होती है, लेकिन तभी वहाँ पे शाओ बाई you का डॉग आकर उसे किस करके फिर से वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद तोंग तोंग भागते हुए रूम के अंदर जाती है, बट तब तक वो लड़के में बदल जाती है। तोंग तोंग जब उस कप को रखकर वहाँ से बाहर आ रही होती है तभी उसके सामने एक लड़की आ जाती है, बट ये देख नहीं सकती है क्योंकि ये अंधी है।
और ये लड़की कोई और नहीं बल्कि शाओ बाई you की बहन है। जिसके बाद तोंग तोंग उस लड़की के पास जाती है और उसे सॉरी बोलते हुए कहती है कि I am really sorry my sister, क्योंकि अभी मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, क्योंकि ये इमरजेंसी है। जिसके बाद तोंग तोंग उसके साथ कुछ ऐसा करती है और अपनी बहन की चिल्लाने की आवाज़ सुनकर दोनों भाई भागकर उसके पास पहुंच जाते हैं। लेकिन शाओ बाई you जुनजियांग को अपनी बहन से दूर करता है और उसे गोद में उठाकर वहां से बाहर ले जाता है। तोंग तोंग जब जारी होती है तो जुनजियांग उससे कहता है कि अगर आपको बुरा न लगे तो क्या मैं आपको घर छोड़ सकता हूँ। Then next scene में हम उन दोनों को साथ में देखते हैं, जहां तोंग तोंग उनसे कहती है कि मैं आपका शाओ बाई you के साथ इंटरव्यू लेना चाहती हूँ। तो जिस पर जुनजियांग कहता है कि ठीक है, मैं तो रेडी हूँ, बट तुम्हें शाओ बाई you को खुद ही मनाना होगा, क्योंकि वो मेरे साथ इंटरव्यू देने के लिए कभी भी तैयार नहीं होगा। तो जिस पर तोंग तोंग कहती है कि बस एक बार आप रेडी हो जाइए, उससे तो मैं बात कर लूँगी। एंड then हमें यहाँ पे एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ तोंग तोंग शाओ बाई you से कहती है कि मैं आपकी गर्लफ्रेंड बनने के लिए रेडी हूँ, बट उसके लिए आपको भी मुझसे एक प्रॉमिस करना होगा कि आप अपने बड़े भाई जुनजियांग के साथ मेरे लिए इंटरव्यू देंगे। ये बात सुनकर शाओ बाई you पहले तो थोड़ा शॉक्ड होता है, बट then उसे भी तोंग तोंग का प्रपोजल एक्सेप्ट करना ही पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ हम शाओ बाई you को उसके बेस्ट फ्रेंड के साथ देखते हैं, जो कि उसकी बहन जिया का डॉक्टर भी है और इसका नाम है इन इन। I know कि थोड़ा अजीब है, बट यही नाम है, क्यों ना हम जिमिन रख दें। Then next morning Shao Bai You की सेक्रेटरी उसे बताती हैं कि कल कई लोगों ने आपके बड़े भाई जुन जियांग और तोंग तोंग को आधी रात में साथ में घर जाते हुए देखा है। सेक्रेटरी के जाने के बाद शाओ बाई you तोंग तोंग को कॉल करता है और उससे अपने साथ एक पार्टी में चलने के लिए कहता है, बट तोंग तोंग वहां जाने से मना करती है। तो जिस पर शाओ बाई you कहता है कि देखो तुम बहाने बनाना बंद करो, क्योंकि तुम मेरे साथ पार्टी में चल रही हो, और हाँ प्लीज़ उस दिन ना कुछ ढंग के कपड़े पहन के आना, वरना फालतू ही तुम्हारे चक्कर में मेरी भारी बेइज्जती हो जाएगी। एंड एक बात तो बताना मैं भूल ही गया कि जिम जाया करो। वहीं दूसरी तरफ तोंग तोंग बिल्कुल वैसा ही पॉट फाइंड कर रही थी जैसा कि उसने शाओ बाई you के घर में गिरा कर तोड़ दिया था। जिसके बाद हम शाओ बाई you की बहन जिया को देखते हैं, जो कि तोंग तोंग के किस को बार बार याद करके काफ़ी ज़्यादा हैप्पी होती है। तभी वहाँ पे शाओ बाई you भी आ जाता है और अपनी बहन को मेडिसिन देता है। और इसी के साथ हमारा पार्ट वन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching my explanation. Stay safe and healthy. Bye bye.